गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, अब हम लोग मौर्य काल से संबंधित कुछ फैक्ट देख लेते हैं। तो यह भी एंशियंट हिस्ट्री का जो हम लोग का काल चल रहा है, जिसमें सारे के सारे फैक्ट ऑनलाइनर के रूप में दिख रहे हैं, उसी में आज हम लोग मौर्य काल में आ गए हैं। इससे पहले हम लोगों ने बौद्ध धर्म और जैन धर्म के बाद में देखा था। तो यह क्या होगा? यह पांचवा वीडियो हो या छठा वीडियो होगा। तो देखते हैं, चाणक्य का अन्य नाम क्या था? तो चाणक्य यही तो मौर्य वंश के सब कर्ता धर्ता या सब कुछ थे, इन्हीं के तो उपज चंद्रगुप्त मौर्य था। तो यह विष्णुगुप्त का ही अन्य नाम है। किसकी तुलना मैकियावेली के प्रिंस से की जाती है? तो यही कौटिल्य का अर्थशास्त्र। वह शासक कौन था जिसने राज सिंहासन पर बैठने के लिए अपने भाई, बड़े भाई सुसीम की हत्या की थी? तो वह अशोक था। मौर्य वंश इसमें तीन प्रमुख राजा होते हैं, संस्थापक इसका चंद्रगुप्त मौर्य, दूसरा बिंदुसार, तीसरा महान राजा जो पहले चंड अशोक था, बाद में महान अशोक होगा, और सबसे अंतिम बृहद्रथ जिसकी हत्या पुष्यमित्र शुंग के द्वारा कर दी जाएगी। सम्राट अशोक की वह पत्नी कौन थी जिसने उसको प्रभावित किया था? नाम था कारुवाकी। और यही वह कारुवाकी था जिसने थी जिसने क्या किया, इसने बौद्ध वृक्ष को कटवा दिया था। अशोक ने अपने सभी अभिलेखों में एक रूपता के लिए प्रकृति का प्रयोग किया है। किसका? तो प्राकृत का प्रयोग किया है। यह क्या है? तो यह अर्धमागधी भाषा है। बिंदुसार ने विद्रोहियों को कुचलने के लिए अशोक को कहाँ भेजा था? तो तक्षशिला। क्यों? पहले वहाँ का गवर्नर सुसीम था, लेकिन सुसीम से सुसीम से कंट्रोल न हुआ तो अशोक को जाना पड़ा। वह व्यक्ति कौन है जिसका नाम देवनाम प्रिय पियादसी था? तो वह मौर्य सम्राट अशोक का नाम है। प्राचीनतम राजवंश कौन सा है? यानी जो विकल्प होगा उसमें मौर्य रहा होगा। कौटिल्य चाणक्य किसका प्रधानमंत्री था? तो चंद्रगुप्त मौर्य का। कलिंग विजय के उपरांत अशोक महान ने किस धर्म को अंगीकार किया था? तो बौद्ध धर्म को। चंद्रगुप्त के शासन विस्तार में किसने मुख्य रूप से मदद की थी? तो उसका नाम चाणक्य था। सांची किस कला व मूर्ति कला का निरूपण करता है? तो यह बौद्ध कला का है। प्राचीन भारत का वह प्रसिद्ध शासक जिसने अपने जीवन के अंतिम दिनों में जैन धर्म को अपनाया था, नाम था इनका चंद्रगुप्त मौर्य। मौर्य साम्राज्य की स्थापना किसने की? तो चंद्रगुप्त मौर्य ने की। मौर्य साम्राज्य में प्रचलित मुद्रा का नाम क्या था? तो पन था। अशोक का उत्तराधिकारी कौन था? कुणाल। मुद्रा राक्षस के लेखक तो यह विशाख दत्त था। कौन? तो मुद्रा राक्षस के लेखक। विशाख दत्त के प्राचीन भारतीय नाटक मुद्रा राक्षस की विषय वस्तु क्या है? जिसमें चंद्रगुप्त मौर्य के समय राज दरबार की दुर्भर संधियों के बारे में बताया गया है।
मालवा, गुजरात एवं महाराष्ट्र की शासक ने पहली बार जीते तो वह चंद्रगुप्त मौर्य था। किसने सहिष्णुता, उदारता और करुणा के त्रिविध आधार पर राजवंश की स्थापना की तो वह अशोक था। अर्थशास्त्र का लेखक समकालीन था किसका? तो चंद्रगुप्त का। नंदवंश के पश्चात मगध पर किस राजवंश का शासन हुआ? तो मौर्य का। मौर्यों का प्रतीक चिन्ह मयूर। मौर्य काल में शिक्षा का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र कौन था? तो तक्षशिला था। मेगास्थनीज की पुस्तक का नाम क्या था? तो इंडिका। जिसके ग्रंथ में चंद्रगुप्त मौर्य का विशिष्ट रूप से वर्णन हुआ है वह है विशाखदत्त। क्या वर्णन क्या है उस किताब का नाम? तो मुद्रा राक्षस। और वह स्रोत जिसमें पाटलिपुत्र के प्रशासन का वर्णन उपलब्ध है वह है इंडिका। अशोक के शिलालेखों में प्रयुक्त भाषा है प्राकृत। किस मौर्य राजा ने दक्कन की विजय प्राप्त की थी? तो चंद्रगुप्त। मेगास्थनीज ने भारतीय समाज को कितनी श्रेणियों में विभाजित किया? तो सात श्रेणियों में। कौटिल्य के अर्थशास्त्र में किस पहलू पर प्रकाश डाला गया है? तो वह नाम अर्थशास्त्र है, लेकिन वह राजनीतिक नीतियां है उसमें। पाटलिपुत्र को किस शासक ने सर्वप्रथम अपनी राजधानी बनाई? तो चंद्रगुप्त मौर्य। यह विकल्प में होगा, लेकिन सबसे पहले कौन? तो उज्जैन स्थापित किया था। पाटलिपुत्र में स्थित चंद्रगुप्त का महल बना था किससे? तो लकड़ी का था। बराबर यानी जो गया जिला में है कि गुफाओं का उपयोग किसने आश्रय गृह के रूप में किया? तो आजीविकों ने किया था। किस अभिलेख से यह साबित होता है कि चंद्रगुप्त का प्रभाव पश्चिम भारत तक फैला हुआ था? तो रुद्रदामन का जूनागढ़ अभिलेख है। केवल वह स्तंभ जिसमें अशोक ने स्वयं को मगध का सम्राट बताया है, कौन था वह? भाभरू स्तंभ है। प्रथम भारतीय साम्राज्य स्थापित किसने किया था? तो चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा। उत्तराल में अशोक का एक शिलालेख स्थित है, जो कहाँ है? तो उत्तर में कालसी में। सांची का स्तूप किसने बनवाया? तो अशोक ने बनवाया। अशोक के शिलालेखों को पढ़ने वाला प्रथम अंग्रेज जेम्स प्रिंसेप, खोजने वाला टिम पैंथलर। कलिंग युद्ध की विजय तथा क्षत्रियों का वर्णन अशोक के किस शिलालेख में है? तो शिलालेख नंबर थर्टीन। प्रसिद्ध यूनानी राजदूत मेगास्थनीज भारत में किसके दरबार में आया वह आया था? तो वह चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था। चंद्रगुप्त मौर्य ने सेलुकस को कब पराजित किया? तो 305 ईसा पूर्व की बात है। कौन सा राजा प्रायः जनता के संपर्क में रहता था? तो वह अशोक है। अशोक ने दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में कलिंग को जीतने के बाद क्या किया? तो भारी रक्तपात देखकर युद्ध की नीति को सदा के लिए त्याग दिया। अशोक के अधिकांश अभिलेख किस भाषा व लिपि में है? तो प्राकृत व ब्राह्मी लिपि में है। किस ग्रंथ में चंद्रगुप्त मौर्य के लिए विसल यानी निम्न कुल शब्द का प्रयोग है? तो वह मुद्रा राक्षस जो विशाखदत्त रचित है। अशोक के जो शिलालेख संगम राज्य के बारे में हमें बताते हैं वह कब के हैं? तो वह दूसरा और तेरहवा है।
किस राजा देश में अशोक के व्यक्तिगत नाम अशोक का उल्लेख है? तो मस्की में है। श्रीनगर की स्थापना किस मौर्य शासक ने किया? तो अशोक। किस ग्रंथ में शूद्रों के लिए आर्य शब्द का प्रयोग होता है? तो अर्थशास्त्र में। अशोक ने अपने राज्याभिषेक के चौथे वर्ष में निग्रोध के प्रभाव से प्रभावित होकर किससे बौद्ध धर्म की दीक्षा ली थी? तो वह उपगुप्त से। किसने पाटलिपुत्र को पोली ब्रोथा कहा? तो उसका नाम था मेगास्थनीज। मौर्य काल में एग्रेनोमाई किसे कहा जाता था? तो सड़क निर्माण अधिकारी को। मौर्य काल में गुप्तचरों का क्या को क्या कहा जाता था? तो गुप्तचर का नाम था गूढ़ पुरुष। किस श्रीलंकाई शासक ने अपने आप को मौर्य सम्राट अशोक के आदर्शों के अनुरूप ढालने की कोशिश की? तो उसका नाम था तिस्य। किस जैन ग्रंथ में चंद्रगुप्त मौर्य के जन धर्म, जैन धर्म अपनाने का उल्लेख मिलता है? तो वह है परिशिष्ट पर्वन। किस महीने से मौर्यों का राजकोषीय वर्ष आरंभ होता था? यह आषाढ़ यानी जुलाई से। अशोक के बारे में जानने के लिए महत्वपूर्ण स्रोत तो शिलालेख यानी रॉक एडिक्ट्स हैं। अशोक के काल में कौन सी लिपि दक्षिण भारत में परिवर्तित हुई थी? उसका नाम था ब्राह्मी। अशोक का अभिलेख भारतीय उपमहाद्वीप के बाहर भी पाया गया है। किस देश में पाया गया? तो वह है अफ़गानिस्तान में। अत्यंत पॉलिश किए गए एकाश्म पत्थर अशोक स्तंभ जिस पांडु रंजित वालुकाश्म के एकल टुकड़ों में लक्षित किए गए हैं, उसे साधारण साधारणतः कहाँ की खदानों से निकाला गया? यानी कि बात हो रही जो अशोक स्तंभ है वह कहाँ से लाया गया? तो मिर्जापुर के समीप चुनार के खदान से बनाया गया था। भारतीय लिखने की कला नहीं जानते थे, यह किसकी उक्ति है? तो मेगास्थनीज की। किस मौर्य सम्राट ने एक विदेशी राजा सीरिया के एंटियोकस एक से अंजीर, शराब व दार्शनिक को भारत भेजने का आग्रह किया था? तो उसका नाम है बिंदुसार, अशोक के पिताजी। अशोक द्वारा कलिंग पर चढ़ाई की जानकारी के लिए कौन सबसे महत्वपूर्ण स्रोत है? तो वह है तेरहवा बृहद शिलालेख। बिंदुसार की मृत्यु के समय अशोक एक प्रांत का गवर्नर था, उस प्रांत का नाम क्या था? तो उज्जैन। किस शिलालेख में अशोक ने घोष, क्या घोषणा किया कि वह सभी मनुष्य जो उसके हैं उसके बच्चे हैं, किसके? तो अशोक के। तो यह पृथक कलिंग शिलालेख है। कौन सी घोषणा युद्ध और हिंसा के प्रति अशोक के आंतरिक दुख को स्पष्ट करता है? तो कलिंग का पृथक अभिलेख है। किस शिलालेख में अशोक की यह घोषणा अंकित है कि किसी भी समय, चाहे मैं खाता हूँ या रानी के साथ विश्राम करता रहूँ या मैं अपने अंतःशाला में रहूँ, मैं जहाँ भी रहूँ मेरे महामात्य मुझे सार्वजनिक कार्य के लिए संपर्क कर सकते हैं। वह छठा शिलालेख की बात कर रहा है।
कौन अवरोही क्रम में जिला स्तर के अधिकारियों का नाम बताता है? तो प्रादेशिक, रज्जुक और युक्तुक, यानी प्रादेशिक सबसे बड़ा होगा, उससे छोटा युक्तुक और सबसे छोटा युक्तक। विष्टि है तो बेगारी, बेगारी को क्या कहा गया? विष्टि। मौर्य काल में सीता से तात्पर्य है राजकीय भूमि से प्राप्त आय। मौर्य काल का सबसे अच्छा नमूना है स्तंभ है। कहाँ से प्राप्त अभिलेखों से मौर्य काल में अकाल, सूखा जैसी दैवी प्रकोप के समय राज्य द्वारा राहत कार्य किए जाने का विवरण मिलता है? तो यह महास्थान बांग्लादेश में है, यानी सह और सोहगौरा उत्तर प्रदेश, दो जगह, महास्थान बांग्लादेश और सोहगौरा उत्तर प्रदेश। अशोक के मनसेहरा यानी पाकिस्तान, सहयाजगढ़ी पाकिस्तान से प्राप्त बृहद शिलालेखों में किस लिपि का प्रयोग किया गया है? तो वह लिपि खरोष्टी है। कहाँ से अशोक के द्विभाषाई ग्रीक और अरमाइक अभिलेख प्राप्त होते हैं? तो सेरेकुना यानी कंधार अभिलेख है। कौटिल्य द्वारा रचित अर्थशास्त्र कितने अधिकरणों में विभाजित है? तो यह पंद्रह अधिकरणों में विभाजित है। अर्थशास्त्र में उल्लिखित सप्तांग में शामिल थे तो राजा, क्षेत्र, प्रशासन एवं कोष। अशोक का समकालीन तुर्मय कहाँ का राजा था? तो वह मिस्र का राजा था। किसके शासनकाल में डायमेकस, डिमेकस भारत आया था? तो वह बिंदुसार के शासनकाल में। अभिलेखों में से किसमें अशोक का नामोल्लेख हुआ है? तो वह गुर्जरा अभिलेख में। तो हम लोगों ने आज मौर्य के बारे में संपूर्ण फैक्ट जो इक्यानवे क्वेश्चन में था उसके बारे में जाना। अगली बार हम लोग एक अगले टॉपिक के साथ फिर से मिलते हैं, तब तक धन्यवाद।